अस्विन के सेलेक्शन से खुश नहीं है युवराद सिंग बताया उनकी जगे किसे मिलना चाहिए था मौखा युवराद सिंग ने इस इंटर्व्यू के दोरान साल दोज़र 11 बल्टकप की आदों को ताजा किया और साथी बल्टकप दोज़र 23 के लिए अपनी प्रतकरिया दी है इस इंटर्व्यू के दोरान जब पत्रकान ने युवराद सिंग से अच्छर पटिल के रिप्लेस्मेंट के तौर पर रवी चंदरन अस्विन को चुने जाने का सवाल किया तो उन्होंने इस सवाल का बहुती सटीक जवाब दिया इसके साथ ही उन्होंने रवी चंदरन अस्विन के सेलेक्शन पर भी सवालिया निसान खड़े किये हैं उन्होंने कहा है मुझे व्यक्तिकत रूप से लगता है कि टीम इंडिया में एजवेंदर चैल को मौका देना चाहिए और लेग स्विनर बड़े टूर्णामेंट में टीम के लिए मैच बिनर सावित हो सकता था इसके आगे उन्होंने कहा है अगर आप टीम में एजवेंदर चैल को नहीं चुन रहे हैं तो आपको उनकी जगह पर बॉसिंग्टन सुन्दत जैसे प्रधवाबान खिलाडी को मौका देना चाहिए असुर्ण के चैन पर बात करते हुए कहा है कि हो सकता है टीम को एक अनोविः खिलाडी की ज़रूत हो और उन्होंने इसी बात को ध्यान में रखते हुए असुर्ण का चुनाव किया हो युवराज ने जश्पृत बुम्रा की जमकत तारीब की है उन्होंने कहा है कि बुम्रा एक मैच बिनट है और वो किसी भी समय खेलका रुख कोई तरह से आपकी तरफ मोड़ सकता है जश्पृत थीक उसी प्रकास से प्रदर्शन कर सकता है जैसे 21-11 के बल्रकप में जहीर खान ने हमारे लिए किया था